Welcome to all of you in my psychology class KB Thind class. और आज हम बिल्कुल नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है प्रत्यक्षीकरण यानी कि PERCEPTION। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हम वातावरण में जो भी वस्तुएँ होती हैं या जो भी उद्दीपक होते हैं उनका ज्ञान अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से प्राप्त करते हैं। ये ज्ञानेंद्रियां संख्या में पांच होती हैं: आँख, नाक, कान, जीभ और त्वचा। आँख के द्वारा हम देखने का ज्ञान प्राप्त करते हैं, कोई वस्तु कैसे दिखती है, उसका रंग, रूप, आकार कैसे है, बनावट कैसी है। नाक द्वारा हम सूंघने का कार्य करते हैं, यानी सूंघने से संबंधित जितनी भी सूचनाएँ होती हैं, ज्ञान होता है, वो हमें नाक से प्राप्त होता है। किसी वस्तु का सुगंध या दुर्गंध कैसी है। कान के द्वारा हम सुनने की आ, से संबंधित ज्ञान प्राप्त करते हैं कि कोई भी वस्तु की आवाज़, किसी भी उद्दीपक की आवाज़ कैसी है। जीभ के द्वारा हम विभिन्न वस्तुओं का स्वाद ग्रहण करते हैं और त्वचा के द्वारा हमें विभिन्न प्रकार के स्पर्श का अनुभव होता है। तो ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं। अब जब हम किसी भी वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसमें हो सकता है एक ज्ञानेंद्रिय काम करे और कभी-कभी एक से ज़्यादा ज्ञानेंद्रियां काम करती हैं। जैसे अगर हम केवल गुलाब के फूल को देख रहे हैं तो हमारी आंखें यहाँ पर हमें उस गुलाब के फूल के बारे में बता रही हैं कि वो गुलाब का फूल गुलाबी रंग का है कि लाल रंग का है, ठीक है, इस तरह से। लेकिन अगर हम उस गुलाब के फूल को देखने के साथ-साथ उसे सूंघें तो हमारी नाक यहाँ पर उद्दीप्त हो रही है, यानी नाक से हम उसकी सुगंध का आ, की सूचना प्राप्त कर रहे हैं। अगर हम उसकी पंखुड़ी तोड़ के खा लें तो हमें उसके स्वाद का अनुभव होगा, और अगर हम उस गुलाब के फूल को छू लेते हैं, टच करते हैं, तो हमें त्वचा से स्पर्श का ज्ञान होगा। तो विभिन्न प्रकार के वस्तुओं के ज्ञान में कभी-कभी एक ज्ञानेंद्रिय, कभी एक से ज़्यादा ज्ञानेंद्रियां काम करती हैं। अब इसके पहले कि हम प्रत्यक्षीकरण को समझें, हम संवेदना के अर्थ को समझ लेते हैं। संवेदना या सेंसेशन क्या होता है? जब कोई उद्दीपक हमारी किसी ज्ञानेंद्रिय को प्रभावित करता है तो हमारी ज्ञानेंद्रिय जो होती है, यानी जो हमारे सेंस ऑर्गन्स होते हैं, एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, वो उद्दीप्त हो जाते हैं, उत्तेजित हो जाते हैं, जिससे हमें उस उद्दीपक का एक एहसास होता है, एक आभास मात्र होता है। तो ये जो उद्दीपक का केवल एक एहसास होना या आभास होना होता है, इसे ही संवेदना यानी कि सेंसेशन कहते हैं। ये संवेदनाएं पांचों ज्ञानेंद्रियों से संबंधित होती हैं, तो ये पांच प्रकार की होती हैं।
आँख से संबंधित होती है दृष्टि संवेदना, कान से संबंधित श्रवण संवेदना, नाक से संबंधित घ्राण संवेदना, जीभ से संबंधित स्वाद संवेदना और त्वचा से संबंधित स्पर्श संवेदना। अब संवेदना को हमने समझ लिया तो प्रत्यक्षीकरण को हम आसानी से समझ पाएँगे। प्रत्यक्षीकरण एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति उद्दीपक का तात्कालिक ज्ञान प्राप्त करता है। तात्कालिक ज्ञान का मतलब केवल उस समय ज्ञान प्राप्त करता है जिस समय वो उद्दीपक मौजूद हो, मतलब सामने उपस्थित हो, चाहे वो उद्दीपक आवाज़ के रूप में हो, चाहे वो सुगंध के रूप में हो यानी स्मेल के रूप में हो, चाहे वो स्वाद के रूप में हो, चाहे वो दिखाई दे रहा हो, तो उद्दीपक सामने होना ज़रूरी है, तभी उसका जो ज्ञान प्राप्त होगा वो तात्कालिक ज्ञान कहलाएगा। और संवेदना में पूर्व अनुभव के आधार पर सही अर्थ जोड़ देता है, यानी प्रत्यक्षीकरण वो जटिल मानसिक प्रक्रिया है जिसमें उद्दीपक सामने उपस्थित होता है और उसका तात्कालिक ज्ञान प्राप्त किया जाता है और साथ ही साथ जो संवेदना होती है, संवेदना मैंने अभी अभी आपको बताया कि कोई उद्दीपक का केवल हमें ज्ञानेंद्रियों पे एहसास मात्र होता है, आभास मात्र होता है, तो संवेदना कहते हैं। तो संवेदना जो होती है उसमें जब हम अपने पास्ट एक्सपीरियंस के आधार पर मीनिंग जोड़ देते हैं, अर्थ जोड़ देते हैं, तो वो प्रत्यक्षीकरण कहलाता है। जैसे किसी गुलाब के फूल को देखा हमने, ठीक है, अब तो हमें सेंसेशन हुआ, संवेदना हुई कि एक फूल है, लेकिन हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस के आधार पर, क्योंकि हमने पहले गुलाब का फूल देखा हुआ है तो उससे संबंधित स्मृति चिन्ह हमारे मस्तिष्क में है और जैसे ही संवेदना होती है तुरंत हमारे मस्तिष्क में उस साहचर्य क्षेत्र से जहाँ पर कि इससे संबंधित पूर्व अनुभव हैं उनके, उनसे मिलके अर्थ जुड़ जाता है कि ये गुलाब का फूल है, तो इसे प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। यानी वस्तु सामने है और हम उसका अपनी ज्ञानेंद्रियों से ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं और हम सही ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, तो ये स्थिति क्या कहलाएगी? प्रत्यक्षीकरण कहलाएगी। उदाहरण के लिए जैसे कोई व्यक्ति बहुत दूर है और वो दूर से आ रहा है, हमें आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो क्या होता है, शुरुआत में हमें केवल काली काली छाया जैसी दिखती है, तो हम उस समय केवल इतना जान पाते हैं कि कोई है जो आ रहा है, लेकिन वो कौन है ये हम नहीं जान पाते हैं। तो ये जो स्थिति है कि कोई आ रहा है, ये क्या है? संवेदना यानी कि सेंसेशन। लेकिन धीरे धीरे जब वो नज़दीक आ जाता है तो हम ये जान जाते हैं कि ये जो है फलां व्यक्ति है, अमुक व्यक्ति है और इसका ये नाम है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, जो हमें संवेदना हुई थी उस संवेदना में हमने क्या किया, अर्थ जोड़ दिया, ठीक है। तो ये जो स्थिति है ये प्रत्यक्षीकरण है, क्योंकि यहाँ पर हमें व्यक्ति का ज्ञान प्राप्त हो गया। व्यक्ति उद्दीपक है जो हमारे सामने मौजूद है, उपस्थित है और हमने उसका ज्ञान प्राप्त किया अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से, तो ये स्थिति क्या है, ये प्रत्यक्षीकरण है।
प्रत्यक्षीकरण की पूरी हम प्रक्रिया देख लेते हैं कि इसकी प्रोसेस कैसी होती है। हमने आपको बताया कि प्रत्यक्षीकरण जटिल मानसिक प्रक्रिया है, तो जाहिर सी बात है इसमें छोटे-छोटे कुछ स्टेप्स होंगे जिससे होकर हमें प्रत्यक्षीकरण की पूरी प्रक्रिया पता चलेगी। सबसे पहले आप देख सकते हैं उद्दीपक का उपस्थित होना, यानी कोई उद्दीपक सामने उपस्थित है, और उसके बाद है ज्ञानेंद्रियों का उत्तेजित होना। जब उद्दीपक सामने आता है तो हमारी ज्ञानेंद्रियां एक भी हो सकती हैं, एक से ज़्यादा भी उत्तेजित हो सकती हैं। तो ज्ञानेंद्रियां जो है उस उद्दीपक से उत्तेजित होती हैं, उद्दीप्त होती हैं। स्नायु प्रवाह का उत्पन्न होना, जब ज्ञानेंद्रियां उद्दीप्त होती हैं तो उनसे संबंधित स्नायु प्रवाह जो है वो उत्पन्न होता है, यानी कि नर्व इम्पल्स उत्पन्न होते हैं और ये स्नायु प्रवाह मस्तिष्क में पहुंचते हैं। जब मस्तिष्क में पहुंचते हैं तो हमें संवेदना का अनुभव होता है कि कोई चीज़ है, और जब उस संवेदना में हम अपने पूर्व अनुभव के आधार पर अर्थ जोड़ देते हैं तो ये प्रत्यक्षीकरण की स्थिति होती है। अब आप इसको उदाहरण से समझ लीजिए। उद्दीपक का उपस्थित होना, उदाहरण के लिए कोई जानवर सामने आया, ठीक है। अब ये जानवर जो है वो उद्दीपक है क्योंकि हमारी ज्ञानेंद्रियां उसको देख रही हैं। हमने आँखों से, अपनी आँखों का प्रयोग करते हुए, या फिर मान लीजिए कान है तो कान से हमने जानवर की आवाज़ सुनी, तो हमारी ज्ञानेंद्रिय उत्तेजित हुई और स्नायु प्रवाह उत्पन्न हुआ जो कि मस्तिष्क में पहुंचा। यहाँ पर संवेदना का अनुभव हुआ और उस संवेदना में पूर्व अनुभव के आधार पर कि इसके पहले हमने ये आवाज़ पहले सुनी थी या ये जानवर पहले देखा था, तो हम जो संवेदना हुई है उसमें अर्थ जोड़ देते हैं कि अच्छा ये भौं-भौं की आवाज़ है तो ये कुत्ता है। तो अब हमने क्या किया, जब हमने संवेदना में अर्थ जोड़ दिया तो हमें प्रत्यक्षीकरण हुआ, यानी कि अब हम समझ गए कि जो सामने जानवर दिखाई दे रहा है वो क्या है, कुत्ता है। तो ये हमने कुत्ते का प्रत्यक्षीकरण कर लिया। तो ये पूरी प्रक्रिया है प्रत्यक्षीकरण की। अब हम प्रत्यक्षीकरण की परिभाषा देख लेते हैं। कोलिंस एंड ड्रेवर के अनुसार प्रत्यक्षीकरण किसी वस्तु का तात्कालिक ज्ञान है। तात्कालिक ज्ञान मतलब वस्तु सामने उपस्थित है या संवेदना द्वारा सभी ज्ञानेंद्रियों का ज्ञान है। तो ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से हम जो ज्ञान प्राप्त करते हैं, जिसमें कि संवेदना के द्वारा ज्ञान प्राप्त होता है, यानी पहले संवेदना होती है जिसे हम ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो ग्रहण करते हैं ज्ञान, उसकी संवेदना होती है और उसके बाद प्रत्यक्षीकरण होता है। मैकडूगल के अनुसार उपस्थित वस्तुओं के विषय में सोचना ही प्रत्यक्षीकरण करना है, यानी जब वस्तु सामने है और हम उसका ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं तो ये स्थिति प्रत्यक्षीकरण कहलाएगी। एक वस्तु तभी तक उपस्थित कही जाती है जब तक कि उससे आने वाली उत्तेजना हमारी ज्ञानेंद्रियों को प्रभावित करती रहती है।
यहाँ हमने कहा ना कि उपस्थित वस्तु के विषय में सोचना, तो कोई वस्तु कब तक उपस्थित मानी जाएगी? जब तक कि उससे आने वाली उत्तेजना हमारी ज्ञानेंद्रियों को प्रभावित करती है। मतलब अगर वो वस्तु हमारी ज्ञानेंद्रियों से दूर हट जाती है, यानी कोई जानवर इतनी दूर है कि उसकी आवाज़ हमारे कानों तक नहीं सुनाई दे रही, या कोई वस्तु ऐसी जगह पर है कि वो हमारी आँखों को नहीं दिखाई दे रही है, तो ऐसी स्थिति में वस्तु हमें ना तो सुनाई दे रही है ना हमें दिखाई पड़ रही है, तो उसे हम उपस्थित नहीं मानेंगे, उसे हम उद्दीपक नहीं मानेंगे। उद्दीपक उसको तब मानेंगे या उसको उपस्थित तब मानेंगे जब हमारी ज्ञानेंद्रियों को वो प्रभावित करेगी, उद्दीप्त करेगी। अब हम प्रत्यक्षीकरण में कौन-कौन सी प्रक्रियाएं शामिल होती हैं उनका अध्ययन करते हैं। तो प्रत्यक्षीकरण में पांच प्रक्रियाएं शामिल होती हैं। पहली प्रक्रिया है ग्राहक प्रक्रिया। ग्राहक यानी कि हमारे रिसेप्टर्स, यानी हमारी ज्ञानेंद्रियां, आँख, नाक, कान, जीभ और त्वचा। तो जब भी कोई उद्दीपक किसी व्यक्ति के सामने आता है तो व्यक्ति उससे संबंधित जो भी ज्ञान होता है वो ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से ग्रहण करता है। वस्तु हमें दिखाई पड़ रही है तो हमारी आँखों के द्वारा, ठीक है, आ, उसकी स्मेल अगर आ रही है तो हमारी नाक उसे ग्रहण करती है, उसकी आवाज़ है तो हमारे कान उसे ग्रहण करते हैं। अगर वो कोई खाने की चीज़ है तो स्वाद उसका जो है वो जीभ के द्वारा, और अगर हम उसको छूते हैं तो स्पर्श उसका कैसा है ये पता लगता है। तो जो उद्दीपक है उसके सारे ज्ञान को हमारी ज्ञानेंद्रियाँ ग्रहण करती हैं और फिर उसको मस्तिष्क तक पहुंचाती हैं, तब हमें उद्दीपक का प्रत्यक्षीकरण होता है। तो ये जो प्रक्रिया है ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ग्रहण करने की, ये ग्राहक प्रक्रिया कहलाती है। प्रतीकात्मक प्रक्रिया, हमारे पूर्व अनुभव जो होते हैं वो हमारे मस्तिष्क में प्रतीकों के रूप में उपस्थित होते हैं। जब हम किसी उद्दीपक का प्रत्यक्षीकरण करते हैं तो उद्दीपक से संबंधित जो प्रतीक होते हैं वो सजग हो जाते हैं। इसी प्रक्रिया को प्रतीकात्मक प्रक्रिया कहते हैं। जैसे कि इमली को जैसे ही हम देखते हैं तो उसके जो गुण होते हैं वो प्रतीक के रूप में हमारे मस्तिष्क में मौजूद रहते हैं। तो इमली जो होती है स्वाद में खट्टी होती है, तो इमली को देखते ही बिना टेस्ट किए भी हमारा मुंह जो होता है वो खट्टा हो जाता है। ये प्रतीकात्मक प्रक्रिया है। भावात्मक प्रक्रियाएं, किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण जब कोई व्यक्ति करता है तो उसके मन में कोई ना कोई भाव आता है, तो ये जो है भावात्मक प्रक्रिया होती है। जैसे किसी वस्तु का हम प्रत्यक्षीकरण करते हैं तो हमें सुख का भाव भी आ सकता है और किसी वस्तु का प्रत्यक्षीकरण करने पर दुख का भाव आ सकता है।
एकीकरण की प्रक्रिया, किसी वस्तु के प्रत्यक्षीकरण में जो विभिन्न संवेदनाएँ होती हैं उनका एकीकरण किया जाता है और ये एकीकरण जो होता है वो मस्तिष्क में होता है। जैसे हम किसी वस्तु को अलग-अलग गुणों का अलग-अलग ज्ञानेंद्रियों से ज्ञान ग्रहण करते हैं। जैसे फिर से गुलाब का फूल, गुलाब का फूल है, उसका रंग, आकार, बनावट हम अपनी आँखों से, उसके स्मेल अपनी नाक से, उसकी स्वाद को अपनी जीभ से और उसके स्पर्श को अपने हाथों से महसूस करते हैं। लेकिन ये सारी प्रक्रियाएँ भले ही मस्तिष्क के अलग-अलग केंद्रों में जाती हैं, दृष्टि संवेदना जो है वो दृष्टि क्षेत्र में जाती है, स्वाद संवेदना स्वाद क्षेत्र क्षेत्र में जाती है, लेकिन ये सारी संवेदनाएँ जो होती हैं मस्तिष्क में जाकर इन सब का क्या होता है, एकीकरण हो जाता है। कंबाइंड जब ये हो जाती हैं तो हम एक संगठित रूप में गुलाब के फूल का प्रत्यक्षीकरण करते हैं। तो ये प्रक्रिया जो है वो एकीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। एकीकरण के साथ साथ विभेदीकरण की प्रक्रिया भी प्रत्यक्षीकरण में शामिल होती है। हम बहुत सारे उद्दीपकों में से किसी खास उद्दीपक को पृथक कर लेते हैं, जबकि वो सारे उद्दीपक मिलते जुलते होते हैं। जैसे एक ग्वाला जो होता है वो भैंसों के झुंड में से अपनी भैंस का प्रत्यक्षीकरण कर लेता है, जबकि देखने में सारी भैंसें एक ही जैसी लगती हैं। तो एक छोटा बच्चा है, वो विभिन्न कारों में से लाल रंग की कार अगर उसके पिता की है तो वो अपने पिता की कार को लाल रंग की अन्य कारों में से पहचान लेता है, उसका प्रत्यक्षीकरण कर लेता है। तो ये है विभेदीकरण की प्रक्रिया। तो ये पांच प्रक्रियाएं जो हैं वो प्रत्यक्षीकरण में सम्मिलित होती हैं। अब हम बात कर लेते हैं संवेदना और प्रत्यक्षीकरण में अंतर की, कि संवेदना और प्रत्यक्षीकरण में क्या अंतर होते हैं। तो सबसे पहला अंतर ये है कि संवेदना प्राथमिक मानसिक प्रक्रिया है, जबकि प्रत्यक्षीकरण द्वितीयक मानसिक प्रक्रिया है। यानी पहले संवेदना होती है, उसके बाद प्रत्यक्षीकरण होता है। संवेदना सरल मानसिक प्रक्रिया है, जबकि प्रत्यक्षीकरण एक जटिल मानसिक प्रक्रिया होती है। शुद्ध संवेदना केवल शिशुओं को होती है, क्योंकि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे हम जो भी संवेदनाएं होती हैं उसमें तुरंत अर्थ जोड़ देते हैं, तो हमें प्रत्यक्षीकरण हो जाता है। तो शुद्ध संवेदना केवल शिशुओं में होती है जिनको विभिन्न उद्दीपकों के बारे में ज्ञान नहीं होता, लेकिन प्रत्यक्षीकरण जो होता है वो बाकी सारी जीवन भर जो है वो प्रत्यक्षीकरण ही होता है मुख्य रूप से।
संवेदना में व्यक्ति जो होता है वो निष्क्रिय होता है, क्योंकि केवल ज्ञानेंद्रियाँ हमारी उद्दीप्त होती हैं तो उसमें व्यक्ति को कोई खास रोल नहीं करना होता है, इसलिए व्यक्ति निष्क्रिय होता है। जबकि प्रत्यक्षीकरण में व्यक्ति पूरी तरह से सक्रिय होता है, क्योंकि उसका मस्तिष्क सक्रिय होता है, क्योंकि पास्ट एक्सपीरियंस जो होते हैं, जो स्मृति चिन्हों के रूप में रहते हैं, उनका उपयोग करके वस्तु का प्रत्यक्षीकरण करना होता है। तो व्यक्ति जो होता है प्रत्यक्षीकरण में पूरी तरह से सक्रिय होता है। संवेदना में किसी भी उद्दीपक का केवल परिचयात्मक ज्ञान होता है, यानी केवल एक आभास मात्र होता है, और प्रत्यक्षीकरण में उस उद्दीपक का पूरा का पूरा ज्ञान होता है, यानी वस्तु विषयक ज्ञान होता है, उस उद्दीपक के बारे में सारा का सारा ज्ञान प्राप्त होता है। आंशिक क्रिया होती है संवेदना में, जो उद्दीपक होता है, यानी संवेदना जो होती है वो एक आंशिक क्रिया है, यानी कि संवेदना जब होती है तो केवल संवेदना होती है, जबकि प्रत्यक्षीकरण एक संपूर्ण प्रक्रिया है जिसमें कि संवेदना भी शामिल है। संवेदना में केवल संवेदना की प्रक्रिया होती है, जबकि प्रत्यक्षीकरण जो होती है अपने आप में एक संपूर्ण क्रिया है जिसमें कि प्रत्यक्ष संवेदना भी शामिल होती है। संवेदना में मस्तिष्क के ज्ञान केंद्रों से ही उसका संबंध होता है, जबकि प्रत्यक्षीकरण का संबंध ज्ञान केंद्रों के साथ साथ साहचर्य क्षेत्र से होता है, क्योंकि हम पूर्व अनुभव जो होते हैं वो हमारे साहचर्य क्षेत्र में विद्यमान होते हैं, जहाँ से हम संवेदना में उनको जोड़ते हैं और प्रत्यक्षीकरण करते हैं। तो संवेदना का संबंध केवल ज्ञान केंद्र से होता है, जबकि प्रत्यक्षीकरण का संबंध जो होता है वो ज्ञान केंद्र के साथ साथ साहचर्य क्षेत्र से भी होता है। तो आज के इस वीडियो में हमने संवेदना के अर्थ को समझा, प्रत्यक्षीकरण के अर्थ, परिभाषा, उसकी प्रकृति क्या है और उसकी प्रक्रिया कैसी होती है, उसमें कौन-कौन सी प्रक्रियाएँ शामिल होती हैं, इनका अध्ययन किया और संवेदना और प्रत्यक्षीकरण में क्या अंतर होता है इसको भी समझा। तो ये आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नमस्कार।